हेलो दोस्तों, मैं हूं अक्षता कागाल। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बारिश के मौसम में मिलने वाली चकुंड या चक्रमर्द, जिसे इंग्लिश में Cassia Tora और कोंकणी में ताइकिड़े और कन्नड़ में tagate soppu कहते हैं, इससे बनने वाली तीन रेसिपीज़ बनाकर दिखाने वाली हूँ। पहली रेसिपी है Cassia Tora यानी ताइकिड़े से बनने वाली सूखी सब्ज़ी, इसे उपकरी कह सकते हैं। Cassia Tora से बनने वाली हमारी दूसरी रेसिपी है taikile ki tambli. इसे हम सालन के तौर पर चावल के साथ खाते हैं। और तीसरी रेसिपी है Cassia Tora का vada, जिसे हम कोंकणी में Sannapole कहते हैं। तो फिर चलिए बिना देर किए ये तीनों रेसिपीज़ शुरू करते हैं। ये है Cassia Tora यानी चक्रमर्द की पत्तियाँ। पहले हमें इन पत्तियों को डंडल से इस तरह तोड़कर अच्छे पत्तियों को इकट्ठा कर लेना है। उसके बाद इसमें थोड़ा नमक डालकर साफ पानी से इसे धोना है। उसके बाद इन पत्तियों को एक कपड़े के ऊपर या कोई जाली वाले बर्तन में डालकर रखिए ताकि इसकी पानी सभी निकल जाए। Cassia Tora से बनने वाली पहली रेसिपी जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ वो है सूखी सब्जी यानी taikile की उपकरी। इसे बनाने के लिए गैस पर एक पैन चढ़ा लीजिए और उसमें तेल डाल दीजिए और एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, तीन सूखी लाल मिर्च, थोड़ा कड़ी पत्ता, इन्हें डालकर फ्राई कर लीजिए और एक कप पिसा हुआ नारियल इसमें डालकर भून लीजिए। ये थोड़ा भून लेने के बाद इसे ठंडा कर लीजिए और मिक्सर जार में डालकर दरदरा करके बिना पानी पीस लीजिए। उसी पैन में दो चम्मच हॉर्स ग्राम यानी कुर्ती डालकर फ्राई कर लीजिए और उसे भी ठंडा होने के बाद पीस कर पाउडर बनाकर रख लीजिए।
फिर उसी पैन को गैस में चढ़ाकर उसमें तेल डाल दीजिए और थोड़ा राई डाल दीजिए। राई को थोड़ा चिटकने दीजिए, फिर चिटकते ही थोड़ा कड़ी पत्ता डाल दीजिए। हमारा ये तड़का तैयार हो चुका है। अब इसमें डाल दीजिए छोटे टुकड़ों में कटे हुए दो प्याज। प्याज को थोड़ा भून लीजिए और डाल दीजिए 20 से 25 लहसुन की कलियाँ, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। इसे भी प्याज के साथ भून लेना है। ऊपर से थोड़ा नमक डालिए और प्याज और लहसुन को भून लीजिए। प्याज को ब्राउन होने तक भूनने की ज़रूरत नहीं है, इतना सा काफ़ी है। अब इसमें डाल दीजिए Cassia Tora की पत्तियाँ। मैंने यहाँ दो कप Cassia Tora की पत्तियाँ डाला है, जिसे मैंने बारीक करके काट लिया है। इसे प्याज के साथ ऐसे ही मिलाते हुए बिना पानी डाले पकाना है। थोड़ी देर बाद ये पत्तियाँ इस तरह से पक जाएगा, तब इसमें थोड़ा नमक डाल दीजिए। पत्तियों की सब्जियाँ बनाते वक्त हमेशा पत्तियाँ पकने के बाद ही नमक डालना चाहिए, क्योंकि पत्तियों की मात्रा पकने से पहले ज़्यादा दिखती है और पकने के बाद उसकी मात्रा कम हो जाती है। हमने पहले ही दरदरा करके पीस कर रखा हुआ मसाला था ना, वो इसमें डालकर मिला लीजिए। मसाला मिक्स होने के बाद आखिर में हॉर्स ग्राम यानी कुर्ती का पाउडर जो हमने बना कर रखा था वो भी इसमें डाल दीजिए। ये उपकरी में थोड़ा क्रंचीनेस देता है। आपकी Cassia Tora यानी Taikile की उपकरी रेडी है। अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी Taikile ki tambli की ओर। ये रेसिपी बड़ा ही सिंपल है। गैस पर एक पैन चढ़ाइए और उसमें दो टेबलस्पून घी डाल दीजिए। साथ ही उसमें छोटा हींग का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, एक कप Cassia Tora की पत्तियाँ, इन्हें डालकर फ्राई कर लीजिए। पत्तियों से कच्चापन चले जाने के बाद ये पत्तियाँ कुछ इस तरह से दिखने लगेंगे। मिक्सर जार में डेढ़ कप किसा हुआ नारियल, फ्राई किए हुए पत्तियों के मिश्रण, एक छोटा टुकड़ा इमली डालकर थोड़े पानी के साथ पीस लीजिए और एक बाउल में निकालकर थोड़ा नमक डालकर मिक्स कर लीजिए।
इसमें थोड़ा दही या छाछ भी डाल सकते हैं, लेकिन उस वक्त आपको इमली की मात्रा इसमें कम डालना पड़ेगा। आपका taikile ki tambli भी रेडी है। अब बनाते हैं तीसरी रेसिपी cassia Tora की Sannapole. इसे बनाने के लिए मैंने लिया है आधा कप चने की दाल, दो टेबलस्पून चावल। इन दोनों को मैंने एक घंटा पहले ही पानी में भिगो कर रखा था। इन्हें मिक्सर जार में डाल दीजिए और उसी के साथ एक कप पिसा हुआ नारियल, चार सूखी लाल मिर्च, छोटा इमली का टुकड़ा, एक चम्मच हल्दी, तीन चम्मच गुड़। इन सभी को मिक्सर में डाल दीजिए और बहुत ही कम पानी के साथ पीसकर ऐसा गाढ़ा मसाला तैयार कर लीजिए। इस मसाले में दो बारीक कटे हुए प्याज डाल दीजिए, स्वाद अनुसार नमक, दो कप cassia Tora की पत्तियाँ जिसे मैंने बारीक करके काट लिया है उसे भी इसमें डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिएगा। ये मेरे तीनों रेसिपियाँ आपको कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही नीचे दिए गए बेल आइकॉन को भी दबा दीजिएगा। इससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ये मसाला अभी मिक्स हो चुका है। अब इसमें डाल दीजिएगा पाव चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच जीरा। इन सभी को अच्छे तरह मिला लीजिएगा। जीरा और अजवाइन डालने से Sannapole में स्वाद आता है और साथ ही चने की दाल से पेट में होने वाली गैस की समस्याओं से भी ये बचाता है। ये मिश्रण तैयार होने के बाद गैस पर एक तवा गरम करने के लिए रख दीजिए और दो चम्मच तेल डालकर इस मिश्रण को ऐसे हाथ में लेकर तवे पर वीडियो में दिखाए हुए तरीके से फैलाते हुए छोटे-छोटे डोसा बनाते जाइए। ऊपर से दो चम्मच तेल डाल दीजिए, फिर डोसे को पलटाते हुए तेल डालकर फ्राई कीजिए। इस तरह से बनाए हुए छोटे-छोटे डोसों को हम कोंकणी में taikile ki Sannapole कहते हैं। हमारी तीसरी डिश भी तैयार हो चुकी है।
आज की हमारी Cassia Tora यानी taikile की भोजन खाने के लिए तैयार है। एक नई रेसिपी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।